दोस्तों, साल उन्नीस सौ इक्यानवे में Vivek mushran की सबसे पहली फिल्म आई थी। इस फिल्म का नाम था saudagar. इस फिल्म में दिलीप कुमार, राजकुमार, मनीषा कोइराला और Vivek mushran लीड रोल में थे। दोस्तों, यह फिल्म बॉक्स ऑफिस पर एक सुपरहिट फिल्म साबित हुई थी। दोस्तों, इसके बाद साल उन्नीस सौ इक्यानवे में Vivek mushran की film आई First love letter. इस फिल्म में Vivek mushran के साथ मनीषा कोइराला लीड रोल में थी। दोस्तों, यह फिल्म बॉक्स ऑफिस पर एक हिट फिल्म साबित हुई। दोस्तों, इसके बाद साल उन्नीस सौ बानवे में Vivek mushran की फिल्म आई प्रेम दीवाना। इस फिल्म में Vivek mushran, जैकी श्रॉफ, माधुरी दीक्षित और पूजा भट्ट लीड रोल में थी। दोस्तों, यह फिल्म बॉक्स ऑफिस पर एक एवरेज फिल्म साबित हुई। इसके बाद इसी साल फिल्म आई बेवफा से वफा। इस फिल्म में Vivek mushran और जूही चावला मुख्य किरदार में थी। दोस्तों, यह फिल्म बॉक्स ऑफिस पर एक फ्लॉप फिल्म साबित हुई। फिर इसके बाद साल उन्नीस सौ तिरानवे में फिल्म आई दिल है बेताब। इस फिल्म में अजय देवगन, प्रतिभा सिन्हा और Vivek mushran लीड रोल में थे। दोस्तों, यह फिल्म बॉक्स ऑफिस पर एक डिजास्टर फिल्म साबित हुई। दोस्तों, डिजास्टर यानी कि सुपर डुपर फ्लॉप। दोस्तों, इसके बाद साल उन्नीस सौ तिरानवे में ही फिल्म आई इंसानियत के देवता। इस फिल्म में रजनीकांत, विनोद खन्ना, राजकुमार, जयप्रदा, मनीषा कोइराला और Vivek mushran लीड रोल में थे। दोस्तों, यह फिल्म बॉक्स ऑफिस पर एक हिट फिल्म साबित हुई। दोस्तों, इसके बाद साल उन्नीस सौ पंचानवे में फिल्म आई राम जाने। इस फिल्म में शाहरुख खान, जूही चावला और Vivek mushran लीड रोल में थे। दोस्तों, यह फिल्म बॉक्स ऑफिस पर एक हिट फिल्म साबित हुई। दोस्तों, इसके बाद साल उन्नीस सौ छियानवे में फिल्म आई ऐसी भी क्या जल्दी है और यह फिल्म बॉक्स ऑफिस पर एक डिजास्टर फिल्म साबित हुई। इसके बाद साल उन्नीस सौ छियानवे में ही फिल्म आई जान। इस फिल्म में अजय देवगन, ट्विंकल खन्ना और Vivek mushran लीड रोल में थे। दोस्तों, यह फिल्म बॉक्स ऑफिस पर एक हिट फिल्म साबित हुई। दोस्तों, इसके बाद साल उन्नीस सौ छियानवे में ही फिल्म आई छोटा सा घर। इस फिल्म में नीलिमा अजीम और Vivek mushran लीड रोल में थे। दोस्तों, यह फिल्म बॉक्स ऑफिस पर एक डिजास्टर फिल्म साबित हुई थी। इसके बाद साल उन्नीस सौ संतानवे में फिल्म आई सनम। इस फिल्म में संजय दत्त, मनीषा कोइराला और Vivek mushran लीड रोल में थे। दोस्तों, यह फिल्म बॉक्स ऑफिस पर एक फ्लॉप फिल्म साबित हुई थी। फिर इसके बाद इसी साल फिल्म आई कृष्णा अर्जुन। इस फिल्म में जितेंद्र, Vivek mushran, करीना ग्रोवर और उपासना सिंह लीड रोल में थी। दोस्तों, यह फिल्म बॉक्स ऑफिस पर एक फ्लॉप फिल्म साबित हुई थी। दोस्तों, फिर इसके बाद साल दो हज़ार एक में फिल्म आई उलझन और यह फिल्म बॉक्स ऑफिस पर एक डिजास्टर फिल्म साबित हुई थी। दोस्तों, फिर इसके बाद साल दो हज़ार पाँच में फिल्म आई किसना और यह फिल्म भी बॉक्स ऑफिस पर एक डिजास्टर फिल्म साबित हुई। दोस्तों, फिर इसके बाद साल दो हज़ार पंद्रह में फिल्म आई तमाशा और यह फिल्म बॉक्स ऑफिस पर एक फ्लॉप फिल्म साबित हुई। दोस्तों, इसके बाद साल दो हज़ार सत्रह में फिल्म आई बेगम जान और यह फिल्म बॉक्स ऑफिस पर फ्लॉप साबित हुई। दोस्तों, इसके बाद साल दो हज़ार अठारह में फिल्म आई वीरे दी वेडिंग और यह फिल्म बॉक्स ऑफिस पर एक सुपरहिट फिल्म साबित हुई थी।